हरिओम। कभी कभी साधक बहुत प्यारी जिज्ञासा कर लेते हैं, अच्छा लगता है। विद्या की समृद्धि का तरीका भी यही है, परिप्रश्नेन सेवया। हम केवल श्रोता बनकर के ना बैठें, बल्कि अपने मन में कुछ है तो उसको पूछें भी। और ये ऋषि परंपरा इसी प्रकार से आगे बढ़ती रही है कि प्रश्नों के माध्यम से साधकों की जिज्ञासा का समाधान होता रहे और हमारी नेक्स्ट जनरेशन हमसे भी बेहतर बनती चली जाए। प्रश्न किया एक साधक ने कि आजकल वृक्षारोपण का सिलसिला चल रहा है और जो उपयोगी वृक्ष हैं स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से, आध्यात्मिक दृष्टिकोण से, उनको बढ़ाया जाना चाहिए। तो उन्होंने पूछा कि हम पीपल का पेड़ और बरगद का पेड़ कैसे लगाएं, उसके लिए क्या कुछ खास तैयारी करनी पड़ती है? प्रश्न बड़ा सहज है और सबके काम का भी है। एक बड़ा संदेश हमको मिलता है कि इंसान बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन सब कुछ उसके हाथ में नहीं होता। प्रकृति हमें ये संकेत देती रहती है कि आप अपना सर्वोत्तम करें, लेकिन जो प्रकृति की शक्ति है उसको भी पहचानना चाहिए। ये दो पेड़ ऐसे हैं, ख़ासतौर से बल्कि तीन पेड़ कहें, एक तो बरगद, पीपल, पाकड़। ये ऐसे पेड़ हैं जिनको हम कलम लगा करके या बीज बो करके उनको हम नहीं लगा सकते। और कमाल देखें कि ये कहीं भी उग जाते हैं और शायद इसीलिए इनकी महत्ता भी बहुत ज़्यादा है। रहीमन बिरुवा बाग के सींचत भी कुमलाए, राम भरोसे जो रहे पर्वत पर हरियाए। ये प्रकृति के वो वरदान हैं तीनों पेड़, और बहुत विशेष रूप से तो पीपल और बरगद ध्यान के दृष्टिकोण से, आरोग्य के दृष्टिकोण से, आयुष्य के दृष्टिकोण से इनका कोई विकल्प नहीं है। ऑक्सीजन हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और दुनिया में अकेला वृक्ष है पीपल जो 24 घंटे ऑक्सीजन हमको दे सकता है।
इनको इसलिए दिव्य वृक्षों की श्रेणी में रखा गया है। तो फिर ये कैसे पैदा होते हैं? जो टेम्परेचर इनके बीजों को प्रोसेस होने के लिए चाहिए, वो हम कृत्रिम रूप से नहीं दे पाते हैं। और या कहिए कि जो अन्य सामान्य बीज हम बोते हैं, बीजारोपण करते हैं, उनकी देखभाल भी करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये वाले जो बीज हैं इनको हम वैसे भी नहीं बो सकते। और इनके उपज का तरीका ही केवल एक यह है कि पक्षी, चील, कौवा और पक्षी इनके फलों का सेवन कर लेते हैं। बरगद के फल का सेवन करते हैं, बीज के फल, इसके पीपल के फल का सेवन करते हैं और फिर उसकी जो बाहरी लेयर है बीज की, वो इनके जो डाइजेस्टिव प्रोसेस है उससे गुज़रते समय वो उतरती है और बीज अंकुरण के लिए तैयार हो जाता है। तब जहाँ कहीं भी वो बीट करते हैं वहीं पर ये पेड़ उग जाते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि दीवार में उग जाएगा, दो पत्थरों के बीच में उग जाएगा, एक पेड़ के ऊपर दूसरा पेड़ उग जाएगा, क्योंकि वो तो राम भरोसे हैं। हमारे बोने के बाद, हमारी देखभाल के बाद, सारी वैज्ञानिक पद्धति लगाने के बाद भी बहुत से पौधे हमारे लगाने के बावजूद भी नहीं चल पाते। लेकिन ये क्योंकि राम भरोसे हैं, इसलिए ये पर्वत पर, पत्थरों पर भी हर्षाते हैं और दिखाते हैं कि जिजीविषा किसको कहते हैं। हम ये कर सकते हैं कि पहली चीज़ तो कि जहाँ पर हैं उनको अगर वो उचित जगह है तो फिर वहीं पर उनकी सुरक्षा की व्यवस्था की जाए, जिससे कि वो सरसब्ज हों और उनका फ़ायदा हमको मिले। लेकिन ऐसी जगहों पर भी ये उग जाते हैं, दीवारों के जो संधि हैं, दो ईंट जुड़ रही हैं, उनके बीच में ज़रा सी जगह मिल गई है, वहाँ पर ये उग जाएंगे, क्योंकि पक्षी तो कहीं बैठे हैं, कहीं भी उन्होंने बीज छोड़ दिया तो वहीं पर उसका अंकुरण होना शुरू हो जाता है। बहुत बार आप परेशान भी हो जाते हैं कि अब ये यहाँ से इसको कैसे, उसको आप बहुत मिटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसके बाद फिर से वो हरे हो जाते हैं और फिर से वो फैलने लगते हैं। आपको कई बार तो उन्हें वहाँ से निष्प्रभावी करने के लिए तेजाब का इस्तेमाल करना पड़ता है। लेकिन यदि उनको आप सुरक्षित रूप से निकाल सकते हो तो वहाँ से निकाल करके उसको आप किसी उचित जगह पर लगा दें और उसकी देखभाल की जाए तो वो बढ़ सकते हैं। यानी उनको जन्म देना आपका काम नहीं है, उनका जो संवर्धन है वो हमारा और आपका काम है। और इस तरीके से हम इन दिव्य वृक्षों की रक्षा कर सकते हैं, जिससे कि उनका लाभ मानवता को मिले, क्योंकि इन्हें धार्मिक महत्व के वृक्षों में शामिल कर लिया गया है, केवल इसलिए कि मनुष्य के ये बहुत बड़े मित्र हैं और इनका जो अस्तित्व है वो हमारे जीवन के अस्तित्व के साथ जुड़ा हुआ है। इनकी उपयोगिता को हम इस हद तक स्वीकारते हैं कि इनको जिस प्रकार से भी हो सके, यहाँ तक कि पीपल को जो काटना है वो भी हत्या के बराबर अपराध माना जाता है, क्योंकि जिसको आप पैदा नहीं कर सकते उसको मारने का अधिकार भी आपको क्या है। तो दो चीज़ें मिली कि जिसको हम पैदा नहीं कर सकते, जिसको हम बना नहीं सकते, उसको बिगाड़ने का अधिकार हमको बिल्कुल नहीं है। और दूसरी चीज़ ये कि जो संदेश है कि सब कुछ हम नहीं कर सकते हैं, हाँ हम प्रकृति की व्यवस्था में सहयोगी हो सकते हैं, क्योंकि प्रकृति हमारी माँ है, हमारी हितैषी है, हमारी मित्र है। माता पिता गुरु ये मित्र के रिश्ते में आते हैं, तो उन्होंने जो हमारे लिए किया तो उसको हम संरक्षित करें और ये जान लें कि रहीमन बिरुवा बाग के सींचत भी कुमलाए, यानी मनुष्य के प्रयास कई बार असफल हो सकते हैं, लेकिन अगर हम राम भरोसे होकर के किसी कार्य को करते हैं तो फिर बिल्कुल असंभव भी संभव हो जाता है। यानी पर्वत पर भी, पत्थरों पर भी ये पेड़ फलते हैं, फूलते हैं और अपनी जड़ें मजबूत बना करके खुद भी मजबूत होते हैं और उस धरती को जहाँ ये पैदा हुए हैं उस अपनी पकड़ से उसको भी बहुत मजबूत बना देते हैं। तो आइए इन पर इनकी जो व्यवस्था है उसको समझने की कोशिश करें और साथ ही जो ऐसे स्थान पर ये उग जाते हैं जो हमारे लिए अनुकूल नहीं है और वहाँ से हम इनको सुरक्षित निकाल सकते हैं, तो निकाल करके इनको समुचित स्थान पर हम लगा करके उनको बढ़ा सकते हैं और इन वृक्षों की रक्षा के माध्यम से हम मानवता की रक्षा में सहयोगी हो सकते हैं। हरिओम।